Welcome to Andaazearisha. Winters में स्किन में सबसे बड़ी जो दिक्कत होती है वो होती है ड्राइनेस की। बहुत ही रूखी सूखी और बेजान स्किन लगने लगती है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा फेस पैक बताने वाली हूँ जिससे आपकी स्किन बिल्कुल बेबी सॉफ्ट हो जाएगी, रंग भी निखरेगा और बहुत ही चमचमाता चेहरा आपको मिलेगा। तो आइए देखते हैं आपको ये कैसे बनाना है। ये पैक बनाने के लिए आपको चाहिए ग्लिसरीन, नींबू का रस और मलाई। जब बात आती है स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करने की तो मलाई उसमें नंबर वन रोल प्ले करती है और उसके साथ साथ ये आपके स्किन के ग्लो को भी बूस्ट करती है। इन शॉर्ट स्किन के टेक्सचर को इम्प्रूव करती है, इन्हांस करती है स्किन की इलास्टिसिटी को, as a natural cleanser work करती है और ये टैकल करती है कोई भी dark spot, fine lines, uneven skin tones की प्रॉब्लम्स को। लैक्टिक एसिड प्रेजेंट होने की वजह से मलाई माइल्डली एक्सफोलिएट भी करती है आपके स्किन को और स्टिमुलेट भी करती है कोलेजन प्रोडक्शन को। अब अपने सेकंड इंग्रेडिएंट ग्लिसरीन की बात करते हैं। ग्लिसरीन हाइड्रेट करती है स्किन की आउटर लेयर को, इम्प्रूव करती है स्किन के बैरियर फंक्शन को, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है अगेंस्ट स्किन इरिटेंट्स। बहुत ही जो ड्राई स्किन होती है उसको बहुत ही सॉफ्ट और सपल बनाती है, स्मूथ करती है, ब्राइटन करती है और आपकी कॉम्प्लेक्शन को भी इन्हांस करती है, रिड्यूस करती है फाइन लाइंस, रिंकल्स को और इस तरह ये एंटी एजिंग बेनिफिट्स भी देती है। और लेमन जूस के बेनिफिट्स आप लोगों को पता ही है कि ये नेचुरली कंटेन करता है विटामिन सी, जो रिड्यूस करता है स्किन के डैमेज को, प्रीमेच्योर एजिंग को, नेचुरली लाइटन करता है किसी भी तरीके के स्पॉट्स अगर आपके स्किन पे अवेलेबल हो तो। एस्ट्रिंजेंट क्वालिटीज़ होने की वजह से स्किन को टोन और टाइट करता है, इन्हांस करता है कोलेजन प्रोडक्शन को और फाइट करता है पिंपल से, फेड करता है डिस्कलरेशन को और ब्लैमिशेस को और ब्राइटन करता है डल स्किन को और श्रिंक करता है लार्ज और ओपन पोर्स को। सो फ्रेंड्स, चलिए अब इस पैक को बनाया जाए।
सो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने टू टीस्पून मलाई ली है, जिसमें वन टीस्पून नींबू का रस और वन टीस्पून ग्लिसरीन को मिक्स कर लिया है। अपने क्लीन फेस पे इस पैक को अप्लाई करिए। फाइव मिनट्स के लिए जेंटली मसाज करिए। उसके बाद टेन मिनट्स के लिए इसे ऐसे ही रहने दीजिए और आफ्टर फिफ्टीन मिनट्स गुनगुने पानी से धुल लीजिए।
Glowing skin is always in. So friends, do try this and share your valuable feedback with me.
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.